है। हम कहते हैं ना कि कुछ नहीं मिला, कुछ नहीं मिला। यहाँ पे जितने भी मेरे भाई मेरे श्रोता बैठे हुए हैं, मुझे जहां तक ज्ञात है सबके सर पे छत तो होगी ही होगी। जहां तक मेरी आवाज जा रही है कोई ऐसा नहीं होगा जो बेघर हो, जिसे बारिश में ऐसा सोचना पड़े अब मैं कहाँ जाऊं, जिसे जब धूप लगे तो वो ऐसा सोचे कि अरे अब मैं क्या करूं, कहाँ सर छुपाऊं। सबके पास इतना तो मेरे ठाकुर जी ने सबको दिया ही है। कल ही अभी राम जन्म की कथा हुई है ना, राम जन्म, श्री राम जन्मभूमि। जब जब भी दिल बोले ना कि कुछ नहीं मिला भगवान से, कुछ नहीं मिला भगवान से, मेरे जन्मभूमि सरकार को याद कर लेना, उन्हें याद कर लेना भैया, और फिर विचार करके देखना कि तुम्हें क्या दिया है जो उसने खुद के लिए भी नहीं रखा वो भी तुम्हें दिया है उन्होंने। खुद छोटे से टेंट के अंदर मेरे सरकार बैठे हुए, बिना शिकवा के, बिना शिकायत के। हमारे सर पे छत है तो हमें दो मंजिल चाहिए, दो है तो तीसरा खड़ा करो, यदि तीन भी है छोटा है तो उस पे भी शिकायत, थोड़ा सा ये बड़ा होना चाहिए था। भैया मैं ये बिल्कुल नहीं कहती, मैंने आपसे कल भी कहा, मैंने परसों भी कहा, मैं हाथ जोड़कर डेली इस बात का निवेदन और आप सबसे आग्रह करती हूँ कि मैं कभी नहीं कहती कि हाँ ये चीज़ें ज़रूरी नहीं, तुम घर मत बनाओ, तुम धन मत एकत्र करो। नहीं, इस दुनिया में यदि रहना है तो हमें सब कुछ चाहिए, अच्छे कपड़े भी चाहिए। यदि समाज के बीच में बैठना है तो हमारे तन पे ठीक ठाक कपड़े होने चाहिए, घर होना चाहिए, धन होना चाहिए, सब कुछ चाहिए। लेकिन मेरे भाई जो मिला है पहले उसकी कद्र होनी चाहिए। हमारे सरकार बैठे हैं तंबू में, इसको कोई राजनीतिक मुद्दे की ओर मत ले जाइएगा, हाथ जोड़कर विनम्र प्रार्थना है। वो सरकार है, वो स्वामी है, वो परात्पर ब्रह्म है, वो भगवान है हमारा, वो तो हमारा सर्वस्व है। उन्हों वो जो छोटे से टेंट के अंदर बैठे हैं सरकार, उन्हें क्या धूप नहीं लगती होगी? और एक बात कह दूं, यदि कोई बड़ा बच्चा हो ना तो उसे भूख प्यास धूप थोड़ी सी सहन हो जाती है। उस टेंट के अंदर जो बैठा है ना मेरे सरकार, वो कोई बड़े स्वरूप में नहीं, किशोर अवस्था में नहीं, हमारे बालक राम जी बैठे हुए। विचार करके देखिए, छोटे से बालक राम जी को धूप गर्मी बरसात सब कुछ वो सहते हैं, लेकिन कभी अपने भक्तों पर ना उन्होंने कभी कोई आंच नहीं आने दी। मैं आपको एक छोटी सी घटना बताते हुए, और सत्य घटना, एक संत की कथा, तब मैं आगे आ जा प्रसंग की ओर बढ़ूंगी।
कल ही अभी हमने सुना, विप्रधेनु सुर संत हित लीन मनुज अवतार। अपने भक्तों के लिए वो आया। भक्तों के लिए जब आना पड़ा, सरकार ने ये नहीं देखा कि मुझे वन जाना पड़ेगा तो मेरे पैर में कांटे भी चुभेंगे, मेरी मैया रोएगी, मेरे पिताजी का शरीर छूट जाएगा, इतने कष्ट होंगे, लेकिन मेरे सरकार ने भक्तों को, जो भगतन के प्रेम को आंसू वाको जग में मोल न तोल। ठाकुर जी कहते हैं कि मेरे भक्त की आंख से जो एक बूंद आंसू निकलता है ना, पूरी दुनिया की दौलत तुम एक तरफ रख दो, मेरे भक्त के आंख से निकले उस आंसू की कीमत के बराबर नहीं हो सकता। संत माधवदास, ये हम यदि केवल मूल मूल प्रसंग सुनेंगे ना मेरे भाई, तो ये सारी चीजें हमको पता है। अभी भी सबको ज्ञात है कि आज यदि फुलवारी प्रसंग है तो राम जी जाएंगे जनक जी की वाटिका में, मैया किशोरी आएंगी, ये ये चीजें होंगी। मूल कथा हम सब जानते हैं, फिर क्यों सुननी है ये श्री राम कथा? कुछ ऐसा सुनना है जिससे हमारे जीवन में कुछ बदलाव हो सके। यदि हम सात दिन पहले के जो इंसान हैं, सात दिन के बाद एक कमी हमारे अंदर की छूट जाए इस पांडाल में, कुछ ऐसा सुनना है श्री राम कथा। मैं हमेशा कहती हूँ, व्यासपीठ पर आकर आप कुछ चढ़ाओ चाहे ना चढ़ाओ, केले मत लाओ, फल मत लाओ, कुछ मत लाओ, जब इस व्यासपीठ तक पहुंचो अपने अंदर की एक कमी को पूरे दिन तलाशना, सात दिन तक आप तलाश लो। जब सातवें दिन की कथा पूरी होने लगे, आप व्यासपीठ पर आओ और यहाँ से संकल्प करके जाओ, मैं अपने अंदर की इस कमी को यहीं पर छोड़ता हूँ। समस्या तो इस बात की है कि कमी हमें मिलती कहाँ है अपनी, दूजो दूजो की मिल जाती है। यदि मुझसे पूछा जाए भाई वो फला भाई साहब कैसे, तो हम तो उन पर किताब लिख देंगे कमियों की। यदि अपने मन में झांक कर देखा जाए तो बहुत खोजना पड़ता है मैं कैसा हूँ। तोरा मन दर्पण कहलाए, भले बुरे सारे कर्मों को देखे और दिखाए। खुद की तलाश में निकलना है कि मैं कैसा हूं। अपने अंदर जब तक हम बदलाव नहीं लाएंगे तब तक दुनिया नहीं बदल सकती। किसी शायर ने बड़ी खूबसूरत बात कही कि तू छोड़ दे कोशिशें इंसान को पहचानने की, तू छोड़ दे कोशिशें इंसानों को पहचानने की, यहाँ जरूरत के हिसाब से सब बदलते नकाब हैं। अपने गुनाहों पर सौ पर्दे डालकर हर शख्स ये कहता है जमाना बड़ा खराब है।
हम सब एक दूसरे से कहते हैं भाई भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा। मुझे एक बात बताओ, जमाना बना किससे? हमसे और आपसे ही तो जमाना और समाज बन रहे। हम सुधरेंगे जग सुधरेगा, हम बदलेंगे जग बदलेगा। मैं सोचूं सामने वाले सारे श्रोता सुधर जाएं, सारे श्रोतागण सोचे मैं सुधर जाऊं, तो ना आप बदलोगे ना मैं बदलूंगी, ये ऐसे ही चक्र घूमता रह जाएगा। मैं अपने में बदलाव लाऊं, आप अपने में लाओ, आप अपने में लाओ, तो दुनिया तो अपने आप खूबसूरत हो जाएगी ना मेरे भाई। संत माधवदास जी परम विरागी, मतलब दुनिया से कोई मतलब ही नहीं। मिला है मुझको किस्मत से, संभाले बिंदु मस्ताना, पिया करता हूँ हरदम श्याम की नजरों का पैमाना। मजा है इस नशे का ये कि मैं दुनिया में रहता हूँ, न जाना मैंने दुनिया को, न दुनिया ने मुझे जाना। कवि बिंदु बड़ी खूबसूरत बात कहते हैं कि इस दुनिया में रहना बुरी बात नहीं है, दुनिया में चकाचक रहो, अपने अंदर दुनिया को रखना छोड़ दो। आप दुनिया में जियो भली बात है, दुनिया को अपने अंदर जब हम जिलाना शुरू कर देते हैं हमारी तकलीफें बढ़ जाती हैं। तो माधवदास जी एक ऐसे संत जिन्हें दुनिया से कोई मतलब नहीं, बिल्कुल घने लताओं के पीछे एक जगह पर बैठकर पूरे दिन ठाकुर जी का नाम स्मरण करते। जब दोपहर में भोजन की बेला होती सिर्फ तब बाहर निकलते थे। और निवेदन करूंगी सभी लोग ध्यानपूर्वक सुनिएगा। भोजन के समय पे निकलते और वो पाते क्या थे? भोजन बनाने का नहीं, कहीं भंडारे में नहीं, संत लोगों का जो भंडारा होता था तो जब उनकी पत्तल से जो जूठन प्रसादी निकलती थी माधवदास जी उसको पाते थे। आश्चर्य इसमें नहीं है, आश्चर्य अब इसके आगे है। उस जूठन प्रसादी को माधवदास जी खुद तो पाते थे, लेकिन खुद पाने से पहले ठाकुर जी को भोग लगाते थे। खुद भी पाए लेकिन उसके पहले कन्हैया को भोग। आज जो दिन हुआ, माधवदास जी भजन करते करते इतने अंतर्मुखी हो गए, आज भोजन की बेला निकल गई। जब भूख लगी, आंख खुली, कहते ना भूखे भजन ना होई। मैं हमेशा एक प्रार्थना करती हूँ अपने समस्त श्रोताओं से, शरीर से जितना सध सके बस उतना साधिए और करिए। जबरदस्ती शरीर को कष्ट देकर ही भजन किया जाए ये कोई जरूरी नहीं है। यदि आपसे भूखे भूखे पेट भजन नहीं होता तो आप खा के करो, लेकिन इसलिए छोड़ो नहीं कि हम तो खा चुके आवाज ना करेंगे।
आप खा के करो, ठाकुर जी ने थोड़ी ना कहा कि तुम भूखे रहोगे तो मैं आके झट से मिलूंगा। यदि खाली पेट रहने से वो मिल जाता तो दुनिया में बहुत से लोग दो दो तीन तीन दिन खाली पेट रहते हैं, सबसे पहले उन्हीं को भगवान नहीं मिल जाता। अच्छा, एक और बात, आज उपवास है तो एक छोटी सी प्रार्थना और करूंगी। उपवास सिर्फ अन्न का नहीं होना चाहिए कि आज हमने दाल नहीं खाया, चावल नहीं खाया, आज हम फलाहार पे, सिर्फ इसका उपवास नहीं होना चाहिए। सबसे जो मुख्य उपवास है वो हमारे विचारों का होना चाहिए। एक दिन के लिए कम से कम हम अपनी जो भी हमारी बुरी आदतें या व्यसन कह लो, एक दिन के लिए उनको किनारे कर दिया जाए, इसका नाम उपवास। आज माधव दास जी जब आंख खुली, झट से बाहर निकले, लगता है आज तो कुछ भी पाने को नहीं मिलेगा, आज भूखा रह जाऊंगा। जब शीघ्रता से पहुंचे, पत्तल गंजी हुई थी, अब शीघ्रता से उन्होंने संतों के पत्तल में से प्रसाद इकट्ठा करना शुरू किया। जैसे ही प्रसाद इकट्ठा किया और अपनी उस लता पताओं के बीच में आकर बैठे, आज माधव दास जी से एक छोटी सी चूक हो गई। भूख इतनी तेज लगी थी कि आज माधव दास जी भोग लगाना भूल गए और झट से एक निवाला मुंह में रख लिया। जैसे ही निवाला मुख में गया, अब माधव दास जी को याद आया कि मैंने तो भोग लगाया ही नहीं, अब क्या करूं। उस निवाले को मुंह में लेके बैठे थे माधव दास जी। किसी ने कहा कि माधव दास जी को निकाल देना था वो निवाला। माधव दास जी ने विचार किया, ये संतों की प्रसादी है, यदि मैं इसे मुख से बाहर निकालता हूं तो संतों का अपमान, और यदि मैं इसे पा लेता हूं तो मेरे कन्हैया का अपमान, क्योंकि आज मेरी वजह से वो भूखा बैठा रहेगा। करूं तो क्या करूं? संतन को यह शीत प्रसाद लियो मुख डारी न जात गिरायो। लीलत लाज लगे मन में मन मोहन को नहीं भोग लगायो। भई गति सांप छछूंदर सी, अब काह करो कछु सोच न पायो। बीत गयो दिन वारी विनीत, गयो दिन दूसर रजनी को आयो।
माधव दास जी उस एक कौर को मुख में लेकर बैठे थे, ना वो कौर बाहर निकाला जा रहा, ना वो कौर अंदर लिया जा रहा। जैसे हम वो कहावत में सुनते ना कि सांप और छछूंदर वाली गति हो गई, एक बार यदि उसको निगल लेता है सर्प तो ना बाहर निकाल पाता है ना अंदर ले पाता है। माधव दास जी आज समझ नहीं पा रहे और प्रेम की पराकाष्ठा को देखिए मेरे श्रोताओं, उस कौर को लिए बैठे बैठे आज पूरा दिन निकल गया, पूरी रात निकल गई, प्रातः काल हो गया। माधव दास जी के दोनों आंखों से लगातार आंसू बह रहे हैं और कौर को मुंह में लेकर के बैठे हुए, ना बाहर निकाल रहे ना अंदर ले रहे। रुदन करते करते आज दूसरा दिन दोपहर होने को हो गई है। अंत में खुद मेरे सरकार आज पधार गए, आज आ गए सामने। माधव दास जी आप क्यों रो रहे हैं? इतनी पीड़ा किस बात के लिए आपको? क्योंकि मुख में कौर था, इशारों में समझाया, सरकार आज मैंने भोग नहीं लगाया आपको। आज मन ही मन मेरा हृदय मुझे धिक्कार रहा है कि मैं भूख में ऐसा व्याकुल हो गया कि अपने सरकार को भोग नहीं लगाया मैंने। ठाकुर जी ने कहा बस इतनी सी ही बात है ना कि भोग नहीं लगाया। मुख में वो जो कौर रखा था माधवदास जी के पिछले दो दिनों से, उस कौर का एक टुकड़ा ठाकुर जी ने अपने हाथों से निकाला, पा लिया। माधवदास जी से बोले अब तो आप ठीक हो ना, मैंने लगा दिया भोग, मैंने लगा दिया भोग, अब आप पाइए। कोई भी यहाँ पर जितने मेरे श्रोता महानुभाव बैठे, विचार करके देखो, मैं मालिक और सेवक की बात ही नहीं करूंगी। हमारा यदि खून का भी अंश होगा ना, यदि एक घंटे भी वो कौर अपने मुख में रख ले तो हमसे पाया जाएगा क्या? हम नहीं खा सकते। लेकिन वो ईश्वर, वो परमेश्वर, वो अपने भक्तों के हाथों ऐसा बिका है, वो इतना प्रेम करता है अपने भक्तों से, वो कुछ नहीं देखता, वो सिर्फ और सिर्फ प्रेम की भाषा समझता है, उसी भाषा को सुनता है, उसी भाषा को समझता है और उसी भाषा के अनुसार वो अपने भक्तों के साथ रहता है। कल हमने कथा सुनी, मेरे प्रभु का प्राकट्य हुआ श्री अयोध्या धाम में, और कल काफी हद तक अयोध्या वाला आनंद यहाँ पे आ भी गया था, हम सब ने आनंद लिया। बस इतना ही विचार करके देखिए, जब कलयुग में राम जन्म हुआ तो ये उत्साह था, तो जब त्रेता में राम जन्म हुआ होगा तो क्या उत्साह रहा होगा।
सरकार धराधाम पर आए हैं, भगवान शंकर मैया पार्वती को कथा सुना रहे हैं। कथा सुनाते सुनाते मैया पार्वती से अब भगवान शंकर ने कहा, सारी बातें तो बता दी, अब एक गुप्त बात सुनो। हे देवी, मैं अपनी एक चोरी आपके सामने रखता हूँ। मैया ने कहा, भगवान भोलेनाथ और चोरी, सरकार क्या बात थी, जरा शीघ्रता से बताएं। भोलेनाथ ने आज कहा, और एक कहा निज चोरी, सुनु गिरिजा अति दृढ़ मति तोरी।
और एक कहूँ निज चोरी, सुन गिरिजा अति दृढ़ मति तोरी।
काग भुसुंडी संग हम दो,
काग भुसुंडी संग हम दो,
मनुज रूप जाना नहीं को।
मनुज रूप जाने नहीं को।
मंगल भवन अमंगल हारी,
मंगल भवन अमंगल हारी।
द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी।
हो द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी।
द्रवहु सुदशरथ अजिर बिहारी।